केपीतरी डियोग्राफिक चैनल में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है आईए आज हम लोग अध्याय पाँच इस्तला कृतिक मान्चित्र टोपोग्राफिकल मैस के महत्पूर प्रशनों का अध्यन करते हैं सबसे पहले उत्तर प्रदेश N.C.E.R.T. पाठ पुष्तक के प्रशनोंतर का हम लोग अध्यन करेंगे पहला प्रशन है इस्तला कृतिक मान्चित्र क्या होते हैं इसका उत्तर इस्प्रकार है सुद्ध सर्वेच्छड के आधार पर उच्चावच्छ वनस्पति क्रिस गत्भूम बस्तियों अपवाह तथा परिवहन का प्रदर्शन करने वाले मान्चित्र इस्तला कृतिक मान्चित्र कहलाते हैं इन्हें भौगोलिक तथ्यों का भंडार कहा जाता है आगे हम लोग देखेंगे अगला प्रशन भारत की इस्तला कृतिक मान्चित्र बनाने वाली संस्था का नाम बताईए तथा इसके मान्चित्रों में परियुक्त मापनियों के विशे में बताईए इसका उत्तरिस प्रकार है भारत की इस्तला कृतिक मान्चित्र बनाने वाली संस्था सर्वे आफ इंडिया है इसके दोरा एक अनुपात दस लाख तथा एक अनुपात बारा लाख पचास हजार या एक अनुपात पचास हजार तथा एक अनुपात पचीस हजार आदि मापनियों का प्रियोग किया जाता है आगे चलते हैं आगे हम लोग देखेंगे अगला प्रष्ण। भारती सरवेच्छड बिभाग हमारे देश के मानशितर में किन मापनियों का उप्योग करता है। इसका उत्तरिस्प्रकार है भारती सर्वे छटड विभाग सर्वे आफ इंडिया हमारे देश के मांचित्रण में विभिन मापनियों जैसे एक अनुपात दस लाख एक अनुपात बारा लाख पचास हजार एक अनुपात पचास हजार तथा एक अनुपात पाश हजार तथा एक अनुपात पचीश हजार का प्रियोग करता है आगे चलते हैं, आगे हम लोग देखेंगे अगला प्रश्न, समोच रेखाएं क्या हैं? इसका उत्तरिस्पकार है, समोच रेखा वे कालपनेक रेखाएं हैं, जो माध्य समुद्र तल से समान उचाई वाले बिंदों को मिलाती हैं, या धरातल के उच्चावच लच्छनों को दर्साने वाली लोग प्रिये बिदी हैं, आगे हम लोग देखेंगे अगला प्रश्न, समोच रेखाएं के अंतराल क्या दर्साते हैं? इसका उत्तरिस्पकार है, समोच रेखाएं के अंतराल दो प्रकार की उचाईयों, पहला है उर्द्वाधर उचाई, और सेकंड है लं बहुत उच्चाई को दर्साते हैं और समोच रेखाएं समान उर्द्वाधर अंतर पर बनाई जाती हैं ये 10-50-10 मीटर के अंतराल पर खीची जाती हैं आगे है अगला परशन रूड चिन क्या है इसका उतरिस प्रकार है अस्तला कृतिक मान चित्रों में अंतर राश्टी अस्तर पर जो पारस पर एक चिन संकेत तथा रंग प्रियोग किये जाते हैं उन्हें रूड चिन कहा जाता है रूड चिन मान चित्रों की संकेत लिपी होते हैं आगे चलते हैं आगे हम लोग देखेंगे नेक्ष्ट है संछिप्त टिपडिया जिसमें कहा है समोच रेखाएं आए देखते हैं समोच रेखाएं समोच रेखाएं जिसे कंटूर्स भी कहते हैं यह विधी उच्चावच को प्रदर्सित करने की सरवस्रेश्ट विधी है समुद्र तल से समान उचाई वाले इस्थानों को प्रदर्सित करने वाले कल्पित रेखाओं को समोच रेखाएं या कंटूर लाइन्स कहते हैं परतेक समोच रेखा पर उसकी उचाई लिख दी जाती है सभी समोच रेखाओं के मध का अंतर समान रखा जाता है इन्हें बनाने में समुद्र तल को आधार मान लिया जाता है इनके मध्य का अंतर मान चित्रों के विस्तार पर निर्भर करता है आगे हम लोग देखें जे समोच रेखाओं की विशेष्टाएं जिसमें पहला है ये रेखाएं एक समान उचाई के इस्थानों को आपस में जोड़ती है नेश्ट है एक समोच रेखा दूसरी को कभी नहीं काटती वे एक दूसरे से अधिक या कम दूर हो सकती है नेश्ट पॉइंट है जो समोच रेखाओं गोला कार होती है उनके सिरे आपस में मिले होती है वे परबत या खड को प्रकट करती है नेश्ट है प्रतेक समोच रेखा पर उसके द्वारा प्रदर्सित उचाई लिखी होती है यह उस छेतर की वास्तविक उचाई प्रकट करती है नेश्ट है समोच रेखाएं पूर रेखाएं होती है खंड रेखाएं नहीं होती है और आगे है उच्चाई दिखाने में इन पर बाहर से अंक लिखे जाते हैं और गहराई दिखाने के लिए केंदर से अंक लिखे जाते हैं आगे है समोच रेखाओं को देखकर आसानी से उस छेतर के ढाल का ग्यान प्राप्त किया जा सकता है आगे चलते हैं अगला प्रशन इस्तला कृतिक सीट में उपांत सूचनाए इसका उत्तरिस्प्रकार है इस्तला कृतिक सीट में उपांत सूचनाए मान्चित्र की सीमाओं पर जो महतपूर सूचनाए अंकित होती हैं उन्हें उपांत सूचनाए कहा जाता है इसमें पहला है इस्तलाक्रितिक सीट संख्या, दूसरा है छेतर की इस्ति, तीसरा है डिगरी तथा मिनट, चौथा है विश्तार और पाचवा है मापनी तथा संकेत आध होते हैं आगे नेक्स्ट पॉइंट है भारतिय सर्वेच्छर विभाग आए इसके बारे में जानकारी करते हैं भारतिय सर्वेच्छर विभाग, भारत सरकार ने सर्वेच्छर करने तथा मांचित प्रकासन हैं 1767 इसबी में भारती सरवेच्छड विभाग सरवे आफ इंडिया की स्थापना की थी इसका मुख्याले कुत्राखंड राज के देरादून नगर में है इस संस्थान ने 1785 इसबी में भारत का मानचित्र प्रकासित किया या विभाग सरवेच्छड कराकर मापनियों के आधार पर भारत और अंतरराष्टी मानचित्रों की स्रंखला का प्रकासन करता है आगे चलते हैं आगे हम लोग देखेंगे इसका उत्तर प्रकार है इस्तला करतिक मानचित्र निर्वचन से आसे उस विधी से है जिसमें मानचित्र में प्रदर्शित लच्छणों के मद सम्मंधों को समझा जाता है मानचित्र निर्वचन प्रक्रिया के अंतरगत इस्तला करतिक मानचित्रों पर प्राकरतिक वनस्पतियों के वितरड किर्स के अंतरगत छेत्रों भू आकरतियों एवं अपवाहत तंत्र की विवस्था को ठेक ठेक समझा जा सकता है और इस प्रकार से बैस्तियों की वितरड़, परिवहन, मारगों तथा इस्तला कृतियों की पहचान करना भी इसका लच्च होता है आगे हम लोग देखेंगे अगला परस्म ये दि आप इस्तला कृतिक सीट के सांस्कृतिक लच्चणों की व्याख्या कर रहे हैं तो आप किस प्रकार की सूचनाय लेना पसंद करेंगे तथा इन सूचनाओं को कैसे प्राप्त करेंगे उप्युक्त उदाहरड की सहायता से विवेचना करें इसका उत्तर इस प्रकार है इस्तला कृतिक सीट के सांस्कृतिक लच्छनों की ब्याख्या करते समय हमें निमनी सूचनाओं को प्राप्त करना होगा इसमें पहला है बश्तिया आवास छेतर तथा भौन नेक्ष्ट है परिवहन के साधन रेल मार्ग एवं सडक मार्ग और आगे है संचार के साधन तथा तंतर का विश्तार और आगे है रेडियो स्टेशन तथा दूरदर्शन टावर्स और इस प्रकार से उपर यक्तु सभी सांस्कृतिक जानकारियां हमें मांचित्र में दिये गए रोड़ चिन्हों संकेतों तथा रंगों के माध्धम से मिलेंगी इन सबका प्रकासन भारत का सरवेच्छड विभाग करता है आगे हम लोग देखेंगे अगला प्रशन देखते हैं निमनलिखित लच्छणों के लिए रोड़ चिन्हों तथा संकेतों को बनाईए जिसमें का है अंतराश्टी सीमाएं खा है तल्चिन गाह है गाउं गाह है पक्की सडक और अंगा है पुल सहित पकडंडी और चाह है पूजा करने के स्थान और चाह है रेल पहला है का अंतराश्टी सीमाएं और अंतराश्टी सीमाएं इस परकार से बनाई जाती है यह आप देख सकते हैं अंतराश्टी सीमाएं इस परकार से बनाई गए गए ठीक आगे चलते हैं आगे हम लोग देखेंगे खा है तल्चिन तल्चिन इस परकार से बनाया जाता है तल्चिन में बीम लिख करके उसका नंबर लिख दिया जाता बीम माने बेंच मार्क और आगे चलते हैं आगे है नेक्ष्ट गा है गाओं और गाओं को इस प्रकार से रोड़स्चिनों के माध्धम से प्रदर्षित किया जाता है और आगे चलते हैं आगे है नेक्ट है घा पक्की सड़क और पक्की सड़क को इस संकेतों के द्वारा दिखाया जाता है आगे हम लोग देखेंगे अंगा है पुल सहित पकडंडी तो पुल सहित पकडंडी को इस रूड़ चिन्ड के माध्धम से दिखा सकते हैं आज देखते हैं, इस रूड़ चिन के माद्रम से दिखा सकते हैं, आगे है उस चा, चा है पूजा करने का अस्थान, पूजा करने का अस्थान इसमें मंदिर है, मस्जिद है और गिर्जा घर है, तो मंदिर को इस प्रकार से दिखा सकते हैं, मस्जिद को इस प्रकार से रूड़ चिन के माद्रम से दिखा जा सकता है, और गिर्जा घर को इस प्रकार से प्रमपरागत चिन के माद्रम से दिखाया जा सकता है, आगे चलते हैं, आगे हम लोग देखेंगे, छा है रेल लाइन और रेल लाइन को इस प्रकार से आप दिखा सकते हैं और आगे चलते हैं आगे हम लोग देखेंगे परिछोप योगी अन्य महत्तपूर प्रशन आईए देखते हैं बहुत बिकल्पिय प्रशन हमारे सामने है पहला प्रशन है भारत के इस्थलाकृतिक मान चित्रों का निर्मार निम्न में से काउन करता है चार आपसंद ये गए हैं चारों में से सही उत्तर है पहले का गा उत्तर सही है और इस प्रकार से हम कह सकते हैं गा माने भारती सरविच्छडविभाग और इस प्रकार से कहा जा सकता है कि भारत के इस्थला कृतिक मानचित्रों का निर्माड निम्न में से भारतिय सरवेच्छड विभाग करता है आगे चलते हैं आगे हम लोग देखेंगे अगला प्रस्म समोच रेखा निम्न में से क्या है चार आफशन दिये गए हैं चारों में से सही उत्तर है दूसरे का घा उत्तर सही है दूसरे का घा यानि समान उचाई प्रकट करने वाली रेखाएं और इस प्रकार हम कह सकते हैं कि समोच रेखा निम्न में से समान उचाई प्रकट करने वाली रेखाएं हैं आगे हम लोग देखेंगे अगला प्रश्ण आई देखते हैं आर्या चिरूर चिन्न निम्न में से किसे प्रकट की करता है चार आफशन दिये गए हैं चारों में से जो सही उतर है ओ है तीसरे का गाउतर सही है और इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि आर्या चिरूर चिन्ने निम्न में से बिस्राम ग्रह प्रकट करता है आगे चलते हैं, आगे हम लोग देखेंगे अगला प्रस्न वी आकार की घाटी का निर्मार निम्न में से किसके द्वारा किया जाता है चार आप्सन दिये गए हैं, चारों में से सही उत्तर है चोथे का का, यानि नदी और इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि वी आकार की घाटी का निरमार निमनमे से नदी द्वारा किया जाता है आगे हम लोग देखेंगे अगला प्रश्ण है निमने लिखित में से काउन बश्तियों का प्रकार नहीं है चार आपसन दिये गए हैं चारों में से सही उत्तर है पाचवे का उत्तर सही है पाचवे का उत्तर सही है और इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि निमने लिखित में से थुरुबिये बस्तियों का प्रकार नहीं है इस प्रकार आज हम लोगों ने अध्याय पाँच के महत्पूर प्रसनों का आध्धन किया आज यहीं तक बहुत बहुत धन्वाद